नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में OPPO A57 2022 vs Samsung Galaxy M33 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो A57 2022 में 6.44 इंच जबकि Galaxy M33 5G में 6.51 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो A57 2022 में 2.95 इंच जबकि Galaxy M33 5G में 3.03 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो A57 2022 में 0.31 इंच जबकि Galaxy M33 5G में 0.37 इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि A57 2022 से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो A57 2022 में 187 ग्राम्स जबकि Galaxy M33 5G में 215 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि A57 2022 से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो A57 2022 में IPS LCD जबकि Galaxy M33 5G में TFT की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो A57 2022 में 6.56 इंचेस जबकि Galaxy M33 5G में 6.6 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन A57 2022 में 720 by 1612 और Galaxy M33 5G में 1080 by 2408 मिलता है। Screen to body ratio A57 2022 में 84.62% जबकि Galaxy M33 5G में 82.68% मिलता है। बात करें PPI density की तो A57 2022 में 269 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Galaxy M33 5G में 400 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो A57 2022 में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Galaxy M33 5G की बात करें तो इसमें 4 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो A57 2022 में पावर GE 8320 जबकि Galaxy M33 5G में माली G68 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो A57 2022 में MediaTek Helio G35 और Galaxy M33 5G में Samsung Exynos 1280 मिलता है। बात करें रैम की तो A57 2022 में 4 GB की रैम मिलती है, जबकि Galaxy M33 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 6 GB 8 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो A57 2022 में 64 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि Galaxy M33 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 128 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो A57 2022 में अप टू 1 TB जबकि Galaxy M33 5G में अप टू 1 TB है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V12 देखने को मिलती है। बैटरी A57 2022 में 5000 mAh जबकि Galaxy M33 5G में 6000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो A57 2022 में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 13,999 रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें Galaxy M33 5G की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 17,999 रुपीस, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 19,499 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो OPPO A57 2022 में 8 फ़ायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy M33 5G की तो उसमें 7 फ़ायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में A57 2022 आगे है। मेन कैमरा में Galaxy M33 5G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में Galaxy M33 5G आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi 10A है, दूसरा Xiaomi Redmi 10 Prime है, तीसरा Oppo A16K है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme Narzo 50A Prime है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।